A very warm good morning all of you. How are you all? बेटे, आप सभी कैसे हैं? आज हम आपकी हिंदी पाठ्य पुस्तक का पाठ बारह है जो हमने पढ़ा था, जिसका शीर्षक क्या था? आओ हम पढ़ चढ़े पहाड़ी पर, तो पहाड़ी में। तो ये कविता बेटे हमने पढ़ ली थी और इसके हमने कठिन शब्द शब्दार्थ हमने कर लिए थे। इस पाठ का सार, पूरा सार भी मैंने आपको लिखवा दिया था। बेटे ये चैप्टर आपकी पाठ्यक्रम से हटा दिया गया है, मतलब एग्ज़ाम में आपके ये चैप्टर नहीं आएगा। ये मैंने आपको सिर्फ एक बार एक्सप्लेन करने के लिए पढ़ा दिया है ताकि आपकी पुस्तक के कोई भी चैप्टर मिस ना हो, सभी पढ़ाए जाएँ आपको, इसीलिए। आज हम इसके प्रश्नोत्तर करेंगे। मौखिक प्रश्न तक मैंने आपको करवा दिए थे पिछले वीडियो में। आज हम प्रश्न एक करेंगे जो है, जो कुछ इस तरह से है बेटे। निम्नलिखित पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ें और उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर लिखें। जो करना हो काम नहीं तुम समझो उसे पहाड़ कभी, हिम्मत रख कर तुम पहाड़ पर चढ़ सकते हो अभी अभी। कवि तथा कविता का नाम लिखिए। प्रश्न एक है, ये आपका पद्यांश है। एक पद्यांश क्या किसे कहते हैं बेटा? मैंने जैसे कि पहले भी आपको बता रखा है, कोई भी कविता, कविता का जो एक पद होता है, एक पैराग्राफ होता है, पद किसे कहते हैं हम? एक पैराग्राफ को। तो मतलब उस कविता का एक छोटा सा अंश क्या कहलाता है आपका? पद्यांश कहलाता है। ठीक है, तो इस कविता का नाम क्या है? प्रस्तुत कविता का नाम आओ हम चढ़े पहाड़ी में है और इसके लेखक सोहनलाल द्विवेदी हैं। ठीक है, यहाँ पे आप इसके आंसर्स देखेंगे। काम को क्या नहीं समझना चाहिए? काम को पहाड़ नहीं समझना चाहिए। प्रश्न ग है, हिम्मत रखने से क्या कर सकते हैं? हिम्मत रखने से हम किसी भी मुश्किल काम को आसानी से कर सकते हैं। घ है, पहाड़ शब्द के दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। पहाड़ के गिरी, पर्वत और नग। मैंने यहाँ पे आपको तीन लिखकर दिखाए हैं। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न दो, मुन सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाएँ। मुन्नी कदम कदम रखकर कहाँ चढ़ने लगी? मतलब पिछाड़ी। इसका आंसर क्या है? पिछाड़ी, है ना। क्या है आपका, मुन्नी ने पहाड़ को कैसा बताया? ऊँचा और भारी। तो यहाँ पे तीसरा वाला दोनों विकल्प सही हैं, मतलब ये दोनों ही सही हैं, ये आएगा तो इस पे टिक मार्क करना है थर्ड वाले पे आपको। मुन्नी और चुन्नू दोनों कहाँ पहुँच गए? मुन्नी और चुन्नू पहाड़ की चोटी पर पहुँच गए। प्रश्न तीन है बेटे आपका, सही वाक्य के सामने सही तथा गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाएँ। मुन्नी पैर थकने के कारण नहीं चढ़ पा रही थी। कहा क्या नहीं चढ़ पा रही थी? सही या गलत? क्योंकि ये रॉन्ग है इसलिए इस पे गलत।
चुन्नी, चुन्नू के शब्दों से शब्दों से मुन्नी को गुस्सा आ गया, उसको जोश आ गया था, इसलिए ये भी गलत है। हम हिम्मत रखने से बड़े बड़े कार्य भी कर सकते हैं। सही कविता की पंक्ति पूरी कीजिए। मुन्नी धर कर कदम कदम पर चढ़ने लगी पिछाड़ी जो, है ना? चुन्नू झट पर पैर उठाकर बढ़ने लगा अगाड़ी त्यों। ठीक है, प्रश्न पाँच है आपके लिखित प्रश्न। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। चुन्नू ने चुन्नू ने मुन्नी की किस बात को बहाना बताया? इसके उत्तर देखिए बेटे। चुन्नू ने मुन्नी की साड़ी झाड़ी में उलझने की बात को बहाना बताया। प्रश्न दो है आपका, मुन्नी को चुन्नू की किस बात पर जोश आ गया और जोश आने पर उसने क्या किया? मुन्नी मुन्नी को चुन्नू की मनुष्य भी ऐसे वचन सुनाता है, इस बात पर जोश आ गया और जोश आने पर वह चुन्नू के साथ पहाड़ी पर चढ़ने लगी, उसके पीछे पीछे पहाड़ी पर चढ़ने लग गई। प्रश्न तीन है, कवि ने इस कविता के माध्यम से क्या संदेश दिया है? कवि ने इस कविता के माध्यम से यह संदेश दिया है कि आत्मविश्वास व जोश उत्पन्न होने होने से वह मनुष्य तथा मेहनत तथा हिम्मत के बल पर मनुष्य बड़े बड़े मुश्किल कार्य भी आसानी से कर सकता है। तो बेटे ये आपके तीनों लिखित प्रश्न हो गए हैं। अब भाषा अध्ययन के प्रश्न देखिए। दिए गए शब्दों के मानक रूप लिखिए। मानक रूप मतलब इसी को दूसरा किस तरह से लिखे कि वो भी सही हो। जैसे गुरुद्वारा लिखा गया है, गुरुद्वारे को हम इन दोनों तरीके से लिखते हैं। ऐसे ही हरिद्वार है ना, बोध, शुद्ध, बुद्धि, हड्डियाँ, द्वीप, गट्ठर, इन शब्दों का लिखने का दूसरा तरीका भी मैंने आपको लिखकर दिखा रखा है। इस तरह से ही आपको आपकी पुस्तक में लिखना है। तीसरा प्रश्न है, प्रश्न दो है आपका, निम्नलिखित वाक्यों में प्रयुक्त अशुद्ध वर्तनी वाले शब्दों को रेखांकित करें तथा उन्हें शुद्ध करके सामने दिए गए स्थान पर लिखें। यहाँ पे बेटे ठहरो गलत लिखा हुआ है तो उसका सही रूप लिखा हुआ है। ऐसे ही यहाँ पे झाड़ी, ऊंचा, शोभा, झटपट और मनुष्य, मनुष्य है ना, तो इनका सही रूप मैंने आपको लिख के दिखा रखा है। आपको इसी तरह से आपकी पुस्तक में लिखना है। प्रश्न तीन है, ई लगाकर शब्दों के रूप बदलें। यहाँ पे सभी शब्दों के लास्ट में आपको ई बड़ी की मात्रा लगानी है, जैसे पहाड़ पहाड़ी, सार सारी, झाड़ झाड़ी, तल तली, चोट चोटी, माल माली, गहरा गहरी। इसी तरह से बेटे आपका प्रश्न चार भी है जिसमें अनेकार्थक शब्द दिए हुए हैं। ये बेटे आपको खुद करना है, ठीक है। ये प्रश्न आपको अपने आप करना है, अपने पेरेंट्स की सहायता से या अपनी मर्जी से, या आपके पुस्तक में, आपकी ग्रामर वाली बुक में भी अनेकार्थिक शब्द हैं उनमें से देख के करेंगे। ये प्रश्न आपको खुद करना है, ठीक है बेटे। इस तरह से ही बेटे अब हमारा ये आपका जो चैप्टर ट्वेल्व है, ये फिनिश हो गया है, ख़त्म हो गया है। इस चैप्टर को आप लर्न कर लेना, पढ़ लेना एक बार। ये नहीं है कि आपके चैप्टर में आपके सिलेबस में नहीं आ रहा है तो आप नहीं पढ़ेंगे। मैंने आपको पढ़ाया है ना, आपके सिलेबस में नहीं आया फिर भी मैंने आपको पढ़ाया है, तो आपको भी इसे रीड भी करना है और लर्न भी करना है, ठीक है। असाइनमेंट्स जैसे कभी फ्री टाइम पे बैठे हैं तो आप इसको लर्न कर सकते हैं। अगले वीडियो में बेटे हम तृतीय फॉर्मेटिव परीक्षा पढ़ेंगे, है ना। इसके प्रश्नोत्तर मैं आपको करवाऊंगी। तब तक आप अपने आपके चैप्टर ट्वेल्व का वर्क करना कम करके कंप्लीट रखना, चैप्टर ट्वेल्व को कंप्लीट करके, ठीक है। चैप्टर ट्वेल्व में अब आपको क्या करना है बेटे, बेटे मौखिक प्रश्न तक आपको मैंने पहले ही वीडियो में करवा दिए थे। आज के वीडियो में आपको प्रश्न एक करना है, जो आपका पद्यांश है वो आपको करना है, और प्रश्न पाँच, ये दो प्रश्न आपको आपकी नोटबुक में करने हैं, बाकी सभी प्रश्न आपको आपकी पुस्तक में ही करने हैं, ठीक है बेटे। तो इस तरह से आपको ये आपका चैप्टर कंप्लीट करना है, इसे लर्न करना है। अगले वीडियो में हम फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बेटे bye bye, have a nice day, bye bye.